गुड मॉर्निंग, मैं Sanjeev Kumar Jha Priydarshini career point से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। चलिए अब औसत के अगले पार्ट की ओर हम चलें। जैसा कि आप देख रहे हैं बोर्ड पर पहला क्वेश्चन, पांच संख्याओं का औसत 18 है, एक संख्या छोड़ देने पर औसत 16 हो जाता है, छोड़ी गई संख्या ज्ञात करें। छोड़ी गई संख्या ज्ञात करें। छोड़ी गई संख्या ज्ञात करें। पांच संख्या है तो पांच संख्या का योग क्या होगा बाबू? पांच गुना अठारह बराबर नब्बे। ये पांचों संख्या का योग हो गया। एक संख्या को छोड़ देने के बाद औसत कितना हो जाता है? सोलह। तो ये चार संख्याओं का योग क्या हो जाएगा? चार गुना सोलह, सोलह चौका चौसठ। अब नब्बे में से चौसठ को घटा देंगे। अगर हम पांच संख्याओं के योग में से इस पांच संख्या के योग में से इस चार संख्या एक संख्या को छोड़ दिया तो चार संख्या के योग को घटा देंगे तो छोड़ी गई संख्या निकल जाएगा। तो छोड़ी गई संख्या हो जाएगा नब्बे माइनस चौसठ बराबर छब्बीस। ये बी नंबर आपका आंसर हो गया। ये बी नंबर आपका आंसर हो गया। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम। पांच संख्या का औसत अट्ठारह है, एक संख्या छोड़ देने पर औसत कितना हो जाता है? सोलह। अगर औसत जितना है उतने के मान के बराबर ही वह संख्या बाहर निकलता तो एवरेज पर कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एवरेज पर फर्क पड़ रहा है। देखिए यह यहाँ एवरेज कितना है, यहाँ औसत कितना है अट्ठारह, यहाँ औसत कितना है सोलह। कितना से एवरेज घट रहा है? आप कहोगे सर दो से घट रहा है, तो दो से घट रहा है ना एवरेज, पांचों संख्या दो, दो से घट रहा है, अर्थात दो से घट रहा है। पांच संख्या था, एक संख्या निकल गया तो बचा कितना? चार ही संख्या बचा ना, चारों दो दो से घट गया तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, टोटल आठ कम हो गया। इसका मतलब एवरेज से आठ वह ज्यादा लेकर निकला होगा, एवरेज से आठ वह ज्यादा लेकर निकला होगा। एवरेज अट्ठारह है, अट्ठारह में आठ को जोड़ दीजिए, अट्ठारह जोड़ आठ, अट्ठारह जोड़ आठ बराबर हो जाएगा आपका कितना? छब्बीस। ये बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले। पांच लगातार आने वाली संख्याओं का औसत n है, यदि अगली दो संख्या भी सम्मिलित कर ली जाए तो सात संख्याओं का औसत ज्ञात करें, क्या होगा ये आपको बताना है। पांच संख्या है, मान लेते ये, मान लेते हैं ये पहली संख्या, ये पहली संख्या, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी और ये पांचवी। पांचों संख्या है, पांच लगातार संख्या, अर्थात कॉमन डिफरेंस एक एक का होगा, यहां से यहां एक एक का होगा। एवरेज कहां बीच में मिड पॉइंट, ये आपका कितना आ गया एन, ये कितना है आपका एन। आगे की दो संख्या शामिल कर ली जाए, अर्थात हम छठी संख्या को भी शामिल करेंगे और सातवीं संख्या को भी शामिल करेंगे। अब एवरेज बताना है आपको, एवरेज क्या होगा।
इसमें भी कॉमन डिफरेंस कितना कितना का, एक एक का है, तो बताएंगे सातों संख्याओं का बीच जो होगा क्या यह संख्या नहीं होगा? जब यह n है यह तो एक ज्यादा होगा, एवरेज कितना हो जाएगा n प्लस वन, नया एवरेज क्या हो जाएगा n प्लस वन, यह बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, बी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए यहां देखते हैं, पांच लगातार संख्याओं का औसत, पांच लगातार संख्याओं का औसत कितना है n, आगे की कितनी संख्या शामिल करने वाले हो, दो संख्या, आगे जितनी भी संख्या शामिल करने वाले हो उतनी बटे हुआ टू कर देंगे आप, एवरेज कितना से बढ़ेगा एक से, जो पहले एवरेज n था वह n प्लस वन हो जाएगा। अगर हम आगे की पांच संख्या शामिल करेंगे एवरेज पांच बटे दो, एवरेज पांच बटे दो मतलब ढाई बढ़ेगा। आगे की तीन संख्या हम शामिल करेंगे तो तीन बटे दो डेढ़ बजे बढ़ेगा, वन पॉइंट फाइव बढ़ेगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले, क्लीन। चलिए, पांच क्रमागत संख्याओं का औसत n है, पांच क्रमागत संख्याओं का औसत n है, यदि इनमें आगे की दो संख्या भी ले ली जाए तो औसत में क्या परिवर्तन होगा? कितनी संख्या ले रहे हो भाई, दो संख्या ले रहे हो, दो बटे दो औसत एक से बढ़ जाएगा, ये डी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, औसत एक से बढ़ जाएगा, आपका आंसर डी हो जाएगा। पांच क्रमागत संख्याओं का औसत m है, यदि अगली तीन प्राकृतिक संख्याओं को शामिल कर ली जाए तो इन आठ संख्या का औसत m से कितना अधिक होगा? कितनी संख्या शामिल कर किया आपने, तीन संख्या शामिल किया तो तीन बटे दो डिवाइड कर देंगे वन पॉइंट फाइव, ये आपका आंसर डी नंबर आंसर आ जाएगा। एसएससी 2006 का पूछा हुआ ये क्वेश्चन है।